नमस्कार सातियों आपका एक बार फिर से सुवागता और इंदाता वेलफेर और डवलप्मेंट होप इंडिया की ओर से जो वेकेंसिया निकाली गई है खर्षी साइक और जिला समन्वेकी इन वेकेंसियों के बारे में डेटेल से आज अपन बात करने वाले हैं कि इन वेकेंसियों के एप्लिकेशन फोंफिल करने चाहिए या नहीं करने चाहिए कितनी क्या सेलेरी मिलेगी यह जो पर्मानेंट है या नहीं है यह जो सरकारी है या फिर प्राइबेट है सारा कुछ डेटेल से अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं सबसे पहले बात करें यह जो vacancy है यह अंदाता welfare and development और इंडिया की और से निकाली गई है अब यह क्या है यह एक limited private company है गोर्मेंट से limited है लेकिन private सनस्तान है इसकी और से यह vacancy निकाली गई है अब देखिए यह जो permanent रहेगी या नहीं रहेगी इसके बारे में आगे सारा विक्सित भारत संकल्प 2047 तक यानि 2047 तक भारत को विक्सित करना है इसी की तैत है इस company का गोर्मेंट से tender हुआ है और फिर उसी के तैत है यह vacancy है निकाल रही है तो यहाँ पर देखिए जो vacancy है इनके application form की फीस की बात करें तो कर्षी साहिक है इसके application form की फीस है 990 रुप यह फिर है यह दि बड़ा डिष्टिक है तो उसमें दो भी हो सकता है फिर देखिए next यहाँ पर बताया है कि यह आपका chain हो जाता है इन vacancy में तो आपके पास क्या होगा chain होने के पसाद आपके पास computer laptop, web camera, scanner वा internet आदि के आपके पास व्यवस्ता होनी चीए यह यह नहीं है एक तो है करसी साइक की और एक जिला समनवे की तो इन दोन पोस्ट का यह दिया आप application form फिल करना चाते हैं तो आपको अलग-अलग application form है वो फिल करना पड़ेगा करसी साइक के इसकी योगिता की बात करें तो बार वी आप पास कर रहे हैं किसी भी subject से agriculture, biology या फिर arts से तो इ application form फिल कर सकते हैं जिला समनवे की बात करें तो जिला समनवे के लिए आपकी graduation होनी चीए, graduation में आप चाहिए बियस से agriculture कर रहे हो या फिर biology से कर रहे हो या फिर BA कर रहे हो तो इसकी आप application form है वो फिल कर सकते हूँ, अब देखिए next यहां पर बताया है कि देखिए करसी साइ परते एक ग्राम सबा में एक होगा और परते एक ग्राम पंचायत में एक होगा यदि आपका selection हो जाता है करसी साइक में उसके बाद क्या होगा 10 by 10 का आपको एक room लेना होगा कारिया ले आपकी ग्राम पंचायत में वो आप किराई में ले सकते हैं या आपके खुद के भी ह क्योंकि आपको वहाँ पर बैठना होगा कारिय करना होगा लेपटोप ये सब आपको सिस्टम वहाँ पर रखना होगा जिला समन वेक है उनको क्या होगा कि जो आपकी परतिक ग्राम पंचाइत है उसमें देखिए जो जिला कर्शी साइक लगेंगे उनका कारिय आपको देखन प्रतिक कार्ड के इसाब से होगा अथ्वा इंदाता द्वारा कियेगे दिशा निर्देश के अनुसार आपको कारिये करना होगा और जो कार्ड आप बनाएंगे उनको डाक के थुरू किसानों तक आपको प्रेसित कर दिया जाएगा देखे फिर बताया कर्शी साइक को गोर्वानवित कराने के उद्देश्य से संचालित सभी योजनाओं को किरियानवन पूरे बलाक में कराना होगा यानि किसानों को गोर्वानवित महसुस कराने के लिए किया जा रहा है अभ्यारतियों को सो परवानित फो टू है अस्ताक्सर सलंगन करना अनिवारी होगा अ पेले merit तेयार होगी उसके बाद फिर interview होगा और उसी से आपका selection होगा फिर यहां पर बताया है देखें next कि यदि कर्शी साइक में आपका selection होता है तो ग्राम परधान या फिर सरपंच है उसके द्वारा चरीतर पर्मान पत्र आपको बनाना होगा इसके बाद देखें यदि जिला समन में आपका selection होता है तो पुलिस verification आपको करवाना होगा तता notary की copy आपको देनी होगी next या पर बताया है ब्यारतियों को आधार card, pen card वा समस्थ सेक्षिनिक पर्मान पत्र की 100 पर्मानित परतिलिपी आवसकता पढ़ने पर देनी होगी इस पूरे परकिरिया में कि CV परकार का नुक्सा नत्वा सत्य करते हैं तो इन दाता जिम्मेदार नहीं होगा next या पर बताया है care center head यानि कर्शी साइक वो जिला समन में के आवदन हे तु है आपका देखिए सत्यापन है 1 सितंबर चे 15 सितंबर तक किया जाएगा और 16 सितंबर चे 30 सितंबर तक चेहनी तब ब्यार्तियों का सत्यापन होगा आईउ के बात करें तो यहाँ पर देखिए कर्शी साइक वो जिला समन में के लिए 18 से 45 साल की student है वो इसमें apply कर सकते हैं अब ब्यार्तियों को पर्थम 11 महीने के लिए नियुक किया जाएगा अब देखिए यह जो जोब है वो कब तक रहेगी तो पहले क्या होगा आपको 11 महीने के लिए यह जोब मिलेगी उसके बाद क्या होगा इसके कारिये परगरती को देखकर 2046 तक परतिवर्स 11 मा के लिए उनका कारिये विस्तार करत किया जाता रहेगा यानि पहले तो आपको क्यों 11 मंत के लिए यह जोब मिलेगी उस देखिए आपे बताया है जिला समन वेक को क्या होगा कि जनपद इस्तर पर केर सेंट्रिया नि कर्शी साहिकों का मार्ग दर्शन करना होगा इसके साथ ही इंदाता द्वारा निर्धारित कारियों को भी पूर्ण करना होगा जिसका बुकतार अलग से दिया जाएगा चेहन परकेरिया के लिए मेरिट वर शाकसात कार के लिए चेहनी तब्यार्थियों को सुची बद किया जाएगा 1-15 अक्टूमर तक चेहनी तब्यार्थियों का इंट्रिवू होगा www.zoalk और से चेहनी तब्यार्थियों की समसी दस्तावेज़ों को पी रजिश्टर डौक से स निवारी होगा यह निए आपका सेलेक्शन होता है इन दोनों पोस्टों में से किसी भी पोस्ट वे तो गुवर्मेंट की कुछ सनस्तान है वहां से आपको प्रसिक्षन लेना होगा नेक्ष्ट यह आपर बताया है आवे दिन किया जाने के चेन परकिरिया पूर्ण होने तक अनदाता को अत्वा कारियाले में किसी भी करमचारी बोतिंग मिटिंग अतो वेक्तिकत मिलना शुकार नहीं किया जाएगा यहां से आप अप्लिकेशन फराम वह में फिल कर सकते है यहां से यापन किया नंबर पर पे कोन्टेक्ट करके भी आपको कोई वो डा उट कन्फूजन हो तो वह केलियर कर सकते है आविधन फोरम बरने का तरीका नीचे सलंगन है यहाँ पर देखिए डिटेल से दे रखा है कैसे application form फिल होगा तो यह PDF ले लिजेगा और इसको आप अच्छे से देखके यह application form फिल करना चाहे तो आप कर सकते है अब देखिए आपको समझ में आगे होगा यह दि आप अभी है और आप चाहते हूँ कि नहीं यह job मेरे लिए ठीक है तो आप इसके application form है वो फिल कर सकते हैं हाला कि application form की जो fees है वो काफी ज़्यादा है अब ज़्यादा क्यों है क्योंकि यह private company है तो अपने हिसाब से यह कर रही है तो आप देख लीजेगा यह आपको suitable लगे तो आप वो फिल कर सकते हैं सारी details से हमने इसके बारे में आपको बता दी help line number बता दी है इसके अलावा यहाँ पर देखे इसकी website भी हमने बता दी इस website पर जाके और detail आप इसके ले सकते हैं और यह दी आपको लगे कि नहीं मेरे लिए ठीक है मैं 12th pass हूँ किसी भी stream से या फिर आप graduation कर रहे हैं और आपको लगता है कि मेरे पास जोब नहीं है मेरे को जोब की need है तो फिर आप इसके application फोम है वो फिल कर सकते हैं अन्य था मत करियेगा आये दिया आप चाहते हो कि नहीं मुझे government job लगना है या फिर और किसी आप competition की preparation कर रहे हो तो रहने दीजिए यह देखि में जहिन जिवारत